हेलो दोस्तों, अभी के समय में हर एक छोटे और बड़े काम को करने के लिए मनुष्य ने कई सारी मशीनों का निर्माण करके रखा है। और दोस्तों, इन मशीन्स को निर्माण करने का काम एक mechanical engineer का होता है। जैसे कि दोस्तों, बाइक, स्कूटी, कार, एरोप्लेन, जहाज, घर में यूज होने वाली washing machine, fridge, fan, generator इत्यादि सभी चीजें दोस्तों एक mechanical engineer ही डिजाइन करता है और वही इनको मैन्युफैक्चर कर सकता है। तो दोस्तों, mechanical engineer की डिमांड मार्केट में काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। और दोस्तों, गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों सेक्टर्स के अंदर एक mechanical engineer की डिमांड काफी ज्यादा है, जिसकी वजह से हम में से कई सारे स्टूडेंट्स का एक सपना होता है कि उनको लाइफ में एक सक्सेसफुल पर्सन बनना है और ढेर सारा पैसा कमाना है। तो इसकी वजह से कई सारे स्टूडेंट फ्यूचर में एक mechanical engineer बनने के बारे में सोचते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि mechanical engineer engineer की काफी ज्यादा पॉपुलर ब्रांच है और mechanical engineer का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आप robotic engineer, aerospace engineer, automotive engineer, manufacturing engineer, maintenance engineer, nuclear engineer जैसे बड़े-बड़े पोस्ट हासिल कर सकते हो। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को mechanical engineer कैसे बने, mechanical engineer का काम क्या होता है, mechanical engineer बनने के लिए क्या eligibility क्राइटेरिया है, यानी कौन-कौन mechanical engineer बन सकता है, mechanical engineer बनने के लिए कौन सा कोर्स करना पड़ेगा, उस कोर्स की कितने रुपीस की Fees आएगी, कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आप किन-किन कंपनीज में job हासिल कर सकते हो, वहां पर आपको कितने रुपीस की सैलरी मिलेगी। और दोस्तों, एंड में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि mechanical engineer बन जाने के बाद आप कौन-कौन से बिजनेस स्टार्ट करके लाखों रुपए की कमाई हर महीना कर सकते हो। तो चलो दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और जान लेते हैं mechanical engineer कैसे बने। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि mechanical engineering क्या होता है और mechanical engineer का काम क्या होता है। तो दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि mechanical engineering सबसे पुरानी शाखाओं में से एक है और ये बहुत ही ज्यादा पॉपुलर कोर्सों में से एक है। mechanical engineering के कोर्स के अंदर स्टूडेंट्स को मशीन्स को कैसे क्रिएट करते हैं, उनकी डिजाइनिंग कैसे करी जाती है, मशीन के पार्ट्स कैसे बनाते हैं, मशीन्स को रिपेयर कैसे करते हैं और मशीन्स की डिजाइनिंग किस तरीके से करी जाती है, इसके बारे में सिखाया जाता है। mechanical engineering का पूरा कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आप एलिजिबल हो जाते हो कि दुनिया में कोई भी मशीन हो, उस मशीन को आप रिपेयर कर सकते हो, उस मशीन को आप मैन्युफैक्चर कर सकते हो एंड उस मशीन को आप डिजाइन भी कर सकते हो। mechanical engineering के कोर्स के जरिए आपको मशीन की सारी प्रकार की नॉलेज मिल जाती है, मशीन किस प्रकार से काम करती है इसके बारे में पता चलता है और mechanical engineering कर लेने के बाद दुनिया की ऐसी कोई भी मशीन नहीं होगी जिसको आप रिपेयर नहीं कर सकते। mechanical engineering के कोर्स के अंदर आपको mechanic, thermodynamics, kinematics, maths, material science, statistics and dynamics इत्यादि जैसे सब्जेक्ट सिखाए जाते हैं।
तो दोस्तों अभी हम लोग जान लेते हैं कि mechanical engineer बनने के लिए क्या eligibility क्राइटेरिया है, यानी कौन कौन सा स्टूडेंट mechanical engineer बन सकता है। तो दोस्तों mechanical engineering का कोर्स करने के लिए आपको सबसे पहले टेंथ पास होना कंपलसरी है। अगर दोस्तों आप mechanical engineer बनना चाहते हो तो दोस्तों आपको टेंथ पास होने के बाद साइंस की स्ट्रीम से बारहवीं पास करनी है। अदरवाइज दोस्तों आप डायरेक्टली टेंथ के बाद डिप्लोमा का कोर्स भी कर सकते हो। लेकिन अगर आपने अपनी बारहवीं कॉमर्स की स्ट्रीम से पास की है तो दोस्तों आप mechanical engineer नहीं बन सकते। तो दोस्तों eligibility क्राइटेरिया इसमें एक ही है कि आपको अपनी बारहवीं साइंस की स्ट्रीम से ही पास करनी है। और यही नहीं दोस्तों, आपको अपनी बारहवीं फिफ्टी या फिर फिफ्टी फाइव परसेंट से ज्यादा मार्क्स लेकर पास आउट करनी होगी, तो ही दोस्तों आप फ्यूचर में mechanical engineering के लिए एडमिशन ले सकते हो। अगर आपने टेंथ पास की है तो दोस्तों टेंथ के बेसिस पर आप Diploma In Mechanical Engineering का कोर्स कर सकते हो। और दोस्तों साइंस की स्ट्रीम्स के अंदर भी दो प्रकार होते हैं, एक पीसीबी स्टूडेंट और दूसरा होता है पीसीएम स्टूडेंट। तो दोस्तों पीसीबी और पीसीएम दोनों स्टूडेंट्स इस कोर्स को करने के लिए एलिजिबल है, यानी अगर आपने ट्वेल्थ के स्टडीज में मैथमेटिक्स सब्जेक्ट लिया नहीं है फिर भी दोस्तों आप mechanical engineering का कोर्स कर सकते हो। तो दोस्तों अभी हम लोग जान लेते हैं कि mechanical engineer बनने के लिए क्या स्टेप्स है, यानी कौन सा कोर्स करना पड़ेगा, उस कोर्स की कितने रुपीस की Fees आएगी और दोस्तों इस कोर्स के अंदर हमें क्या-क्या सीखने के लिए मिलेगा। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि mechanical engineer बनने के लिए आपको अपनी टेंथ पहले पास आउट करनी है। टेंथ के बाद आपके सामने दो तरह के ऑप्शंस निकल के आ जाते हैं mechanical engineer बनने के लिए। एक तो दोस्तों आप Diploma In Mechanical Engineering का कोर्स कर सकते हो, या फिर दोस्तों आप टेंथ के बाद ट्वेल्थ कंप्लीट कर सकते हो और ट्वेल्थ के बाद डिग्री कोर्स कंप्लीट करके एक mechanical engineer बन सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको डिप्लोमा कोर्स के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी दे देता हूँ। दोस्तों ये जो डिप्लोमा का कोर्स होता है ये थ्री इयर्स का होता है। इस कोर्स को आप डायरेक्टली टेंथ के बाद कर सकते हो। डिप्लोमा के कोर्स के अंदर आपको mechanical engineering की फुल डीप में नॉलेज नहीं दी जाती। इसके अंदर आपके टॉपिक्स ऊपर ऊपर से कवर करे जाते हैं, आपको बेसिक नॉलेज देकर छोड़ दिया जाता है, जिसके वजह से जब भी आप फ्यूचर में job के लिए जाते हो तो दोस्तों डिप्लोमा करने के वजह से आपको कम रुपीस की सैलरी दी जाती है। Diploma In Mechanical Engineering के अंदर आपको theory of mechanics, fluid mechanics and mechanic, engineering of mechanics and strength of material etcetera subject सिखाए जाते हैं। और अगर आप डिप्लोमा का कोर्स करना चाहते हो तो दोस्तों आप टेंथ के बाद डायरेक्टली किसी भी इंजीनियरिंग कॉलेज के अंदर एडमिशन ले सकते हो। मोस्टली डिप्लोमा के कोर्स के एडमिशन के लिए कोई एंट्रेंस एग्जाम देने की जरूरत नहीं होती। आपको अपने टेंथ के बोर्ड एग्जाम्स के मार्क्स के अनुसार कोई भी एक अच्छा कॉलेज मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों डिप्लोमा का कोर्स करने के बाद आपको सैलरी कम मिलेगी, इसके वजह से मैं आपको ये ऑप्शन रिकमेंड नहीं करूंगा।
आप दोस्तों डिग्री कोर्स के लिए जाइए। डिग्री कोर्स के अंदर आपको फुल डीप में नॉलेज दी जाती है और फ्यूचर में आपका करियर भी अच्छा होगा और दोस्तों आपको सैलरी भी अच्छी मिलेगी। तो दोस्तों हम लोग डिग्री कोर्स के बारे में भी जान लेते हैं। तो दोस्तों डिग्री कोर्स करने के लिए आपको टेंथ के बाद ट्वेल्थ पास आउट होना है। ट्वेल्थ आप साइंस की स्ट्रीम से पास करो। अगर दोस्तों आपका पहले से ही ये मन है कि मुझे फ्यूचर में जाके mechanical engineer बनना है तो दोस्तों आप अपनी साइंस की स्ट्रीम मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के साथ पास करो, यानी pcm सब्जेक्ट लेकर अपनी ट्वेल्थ पास करो। ट्वेल्थ पास कर लेने के बाद आपको जे डबल ई की एंट्रेंस एग्जाम देनी है। अगर दोस्तों आपको जे डबल ई की एंट्रेंस एग्जाम में कम भी मार्क्स मिले तो भी दोस्तों कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस ये एग्जाम आपको अटेम्प्ट करना इंपॉर्टेंट है। मार्क्स कितने मिले इससे ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता। ये एंट्रेंस एग्जाम मोस्टली उन बच्चों के लिए होती है जो बहुत ही ज्यादा शार्प माइंडेड होते हैं, जिनको आईआईटी कॉलेज के अंदर एडमिशन लेना होता है। अगर दोस्तों आप एक एवरेज स्टूडेंट हो तो दोस्तों सिर्फ आप इस एग्जाम को अटेम्प्ट करने के बारे में ही सोचो, मार्क्स से आपको ज्यादा कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। एंट्रेंस एग्जाम देने के बाद आपका जो नाम है वो किसी भी कॉलेज के अंदर लग जाएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले एक छोटी सी प्रोसीजर करनी होती है, वो प्रोसीजर आप साइबर कैफे में जाकर कर सकते हो, जिसके जरिए आपका मेरिट लिस्ट में नाम आएगा और आपको उस कॉलेज में जाकर एडमिशन लेना होगा। और दोस्तों जब भी आप कभी एडमिशन लेने के लिए जाओगे तो दोस्तों आपको फीस के बारे में सब कुछ पता चल जाएगा। लेकिन फिर भी दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि mechanical engineering का कोर्स करने के लिए आपके सामने दो प्रकार की डिग्रीज अवेलेबल होती है। एक तो दोस्तों आप B Tech In Mechanical Engineering का कोर्स कर सकते हो, या फिर दोस्तों आप b.e in mechanical engineering का कोर्स कर सकते हो। ये दोनों कोर्स दोस्तों फोर इयर्स के होते हैं। इन फोर इयर्स के कोर्स के अंदर आपको आठ सेमेस्टर देने होते हैं और ये सेमेस्टर्स आपके सिलेबस पर डिपेंड करते हैं। और दोस्तों इन चार सालों के अंदर आपको mechanical engineering की फुल डीप में नॉलेज दी जाती है, जिसकी वजह से आपको फ्यूचर में job मिलना बहुत ही ज्यादा आसान हो जाता है। अगर दोस्तों हम लोग फीस की बात करें तो दोस्तों Diploma In Mechanical Engineering का कोर्स करने के लिए आपको पर ईयर अस्सी हजार रुपए से लेके डेढ़ लाख रुपीस तक की फीस देनी पड़ेगी। और दोस्तों वही बीटेक या फिर b.e in Mechanical Engineering का कोर्स करने के लिए छोटे से छोटे कॉलेज के अंदर आपको एक लाख रुपए से लेके तीन लाख रुपीस तक की फीस देनी पड़ेगी। अगर दोस्तों हम लोग फुल कोर्स की बात करें तो दोस्तों डिप्लोमा का फुल कोर्स करने के लिए आपको ढाई लाख रुपए से लेके तीन लाख रुपीस तक का खर्च आ जाएगा। और अगर दोस्तों हम लोग डिग्री कोर्स की बात करें तो दोस्तों मैकेनिकल इंजीनियर बनने के लिए आपको चार लाख रुपए से लेके पांच लाख रुपीस तक का खर्च आ जाएगा। ये दोस्तों एक छोटे कॉलेज की फीस है। अगर दोस्तों आप आईआईटी जैसे बड़े कॉलेज के अंदर एडमिशन लेते हो तो दोस्तों एक mechanical engineer बनने के लिए आपको आईआईटी कॉलेज के अंदर पंद्रह लाख रुपीस तक का खर्च आ जाएगा।
अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि mechanical engineer बनने के बाद हम किन किन कंपनीज में job हासिल कर सकते हैं, कौन कौन से पोस्ट पर job हासिल कर सकते हैं एंड वहां पर हमें कितने रुपीस की सैलरी पर मंथ मिल जाएगी। दोस्तों mechanical engineering की स्टडीज कंप्लीट कर लेने के बाद आपको BMW, General Motor Corporation, Tata Motors, Mahindra, L and T, Hindustan Petroleum Corporation Limited, Oil and Natural Gas Corporation Limited, Godrej Group, SpaceX, ISRO, NASA, Coal India, Thermax, Maruti Suzuki, Reliance Group, Bajaj Auto, Mercedes, Adani Group, Toyota, इस तरीके से हजारों कंपनीज के अंदर आपको job मिल जाएगा। दोस्तों mechanical engineer की हर एक कंपनी को जरूरत होती है, क्योंकि हर एक प्रोडक्ट बनाने के लिए, उसको मैन्युफैक्चर करने के लिए, उसकी डिजाइन करने के लिए एक mechanical engineer की ही जरूरत पड़ती है और ये काम mechanical engineer के अलावा और कोई नहीं कर सकता। और दोस्तों mechanical engineering की job प्राइवेट सेक्टर में तो अवेलेबल है ही है, साथ ही साथ गवर्नमेंट सेक्टर्स के भी अंदर mechanical engineer की काफी ज्यादा डिमांड है। दोस्तों हर एक कार बनाने वाली कंपनी, बाइक बनाने वाली कंपनी, एरोप्लेन बनाने वाली कंपनी, जहाज बनाने वाली कंपनी, दोस्तों घर में का हर एक छोटा और बड़ा सामान बनाने वाली कंपनी को एक mechanical engineer की जरूरत पड़ती है। तो दोस्तों mechanical engineering के लिए स्कोप तो बहुत ही ज्यादा है और यहाँ पर सैलरी की भी ज्यादा डिमांड रहती है, क्योंकि डिमांड इसमें ज्यादा है तो दोस्तों यहाँ पर आपको सैलरी भी ज्यादा मिलेगी। तो दोस्तों आइए हम लोग अभी पोस्ट के बारे में बात करते हैं। job तो आपको इन कंपनीज में मिल जाएगी, लेकिन वहां पर काम क्या करना होगा और पोस्ट क्या रहेगा। दोस्तों mechanical engineering का कोर्स कंप्लीट कर लेने के बाद आप एक एरोस्पेस इंजीनियर, मोटर वाहन engineer, manufacturing engineer, maintenance engineer, robotics engineer, nuclear engineer etcetera जैसे पोस्ट पर job कर सकते हो। इसके साथ साथ आप रेलवेज में भी job हासिल कर सकते हो, आप टाटा एनर्जी सेंटर्स के अंदर भी job हासिल कर सकते हो, आप petroleum engineer, sales engineer, manufacturing and quality engineer, mechanical engineer and technician etcetera जैसे हजारों पोस्ट पर भी दोस्तों आप job हासिल कर सकते हो। अगर दोस्तों हम लोग गवर्नमेंट जॉब्स की बात करें तो दोस्तों एक mechanical engineer इंडियन रेलवे के अंदर काम कर सकता है, डीआरडीओ के अंदर काम कर सकता है, NTPC, Oil India, Airport Authority, ISRO, कोवार्ड, कोल इंडिया, जल यात्रा, एरोनॉटिक्स लिमिटेड एटसेट्रा जैसे कई सारे जगह पर job हासिल कर सकता है।
mechanical engineer की डिमांड इतनी ज्यादा है कि जितने भी jobs आप लाओगे उन सभी jobs पर दोस्तों एक mechanical engineer काम कर सकता है, क्योंकि दोस्तों आज के समय में हर एक काम मशीन के जरिए ही किया जाता है। तो दोस्तों एक mechanical engineer हर एक मशीन को ठीक कर सकता है और उसको बना सकता है। इसके वजह से दोस्तों हर एक जगह पर एक mechanical engineer की जरूरत होती ही है। और यही नहीं दोस्तों, एक mechanical engineer बाहर गांव देशों में भी अपनी एक पहचान बना सकता है। वहां पर भी दोस्तों एक mechanical engineer की काफी ज्यादा डिमांड है, जैसे कि Dubai, USA, Germany, Canada, Australia, वहां पर दोस्तों एक mechanical engineer की काफी ज्यादा डिमांड है। आप इंडिया में एजुकेशन लेकर वहां पर भी शिफ्ट हो सकते हो और वहां पर अपना करियर भी सेट कर सकते हो। अगर दोस्तों हम लोग सैलरी की बात करें तो दोस्तों एक डिप्लोमा होल्डर को एज अ फ्रेशर पंद्रह हजार रुपए की सैलरी दी जाती है, जो एक्सपीरियंस के अनुसार पचास हजार रुपीज तक जा सकती है। एक डिप्लोमा होल्डर इतनी ही रुपीज की salary as a mechanical engineer के पोस्ट पर ले सकता है, क्योंकि डिप्लोमा होल्डर को बड़ी पोस्ट नहीं दी जाती, जिसके वजह से उसको कम ही सैलरी में काम करना पड़ता है। और अगर हम लोग डिग्री कोर्स वाले स्टूडेंट की बात करें तो दोस्तों जिसने भी डिग्री का कोर्स कंप्लीट किया है उस स्टूडेंट को as a mechanical engineer fresher ही बीस से पच्चीस हजार रुपए की सैलरी दी जाती है। और दोस्तों तीन साल के एक्सपीरियंस के बाद उसको फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज से लेके पचास हजार रुपए की सैलरी दी जाती है। जैसे ही दोस्तों एक डिग्री होल्डर के पास पांच साल का एक्सपीरियंस आ जाता है तो दोस्तों उसको एज अ mechanical engineer सत्तर हजार रुपए से लेके एक लाख रुपीस तक की सैलरी दी जाती है। ये सैलरी डिपेंड करती है कि वो किस पोस्ट पर काम कर रहा है। अगर दोस्तों हम लोग आउट ऑफ इंडिया की बात करें तो दोस्तों आउट ऑफ इंडिया में भी आपको एक अच्छी खासी सैलरी देखने के लिए मिलेगी। अगर दोस्तों आप डिग्री होल्डर हो और आप बाहर गांव में job हासिल करने के लिए जाते हो तो दोस्तों आपको दुबई में ही सत्रह लाख रुपए का पैकेज दिया जाता है। यानी दुबई में आपको पर मंथ महीने की सैलरी डेढ़ लाख रुपीस तक की दी जाएगी। और वही दोस्तों यूएसए में आपको पर ईयर का जो पैकेज होता है वो थर्टी फाइव लाख रुपीस का होता है। और वही दोस्तों जर्मनी में आपको तीस लाख रुपए का पैकेज दिया जाता है। कनाडा में आपको पैंतीस लाख रुपए का पैकेज दिया जाता है। और दोस्तों ऑस्ट्रेलिया में आपको साठ लाख रुपए का पैकेज भी दिया जाता है। तो दोस्तों ये सब पैकेज डिपेंड करते हैं कि आपके पास एक्सपीरियंस कितना है, आपके पास नॉलेज कितना है और आपका जो परफॉर्मेंस है वो किस तरीके से रहा है। अगर दोस्तों हम लोग बिजनेसेस की बात करें तो दोस्तों एक mechanical engineer ये सब स्टडीज करके job न करना चाहे तो दोस्तों job नहीं करके भी बहुत सारे पैसे कमा सकता है।
वो अपना खुद का गैरेज डाल सकता है, खुद की मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ओपन कर सकता है। अगर दोस्तों आपने एज अ mechanical engineer कोई गैरेज ओपन किया तो दोस्तों आने वाले जो भी कस्टमर्स होंगे वो आप पर ज्यादा ट्रस्ट करेंगे और हमेशा वो आपके पास अपनी गाड़ी रिपेयर करने के लिए आएंगे। और दोस्तों बस एक फोर व्हीलर या फिर टू व्हीलर का गैरेज डाल के ही आप दो से ढाई लाख रुपीस की अर्निंग हर महीना कर सकते हो। अगर दोस्तों आपने इसके साथ साथ अपना मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री ओपन करी तो दोस्तों आपकी पर महीने की इनकम तीन से पांच लाख रुपए की बड़ी आसानी से हो जाएगी। बस दोस्तों आपके पास बिजनेस माइंड होना चाहिए, तभी दोस्तों आप बिजनेस के जरिए सक्सेस हो जाओगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा। इस वीडियो को शेयर करके लोगों की मदद करो। आपका प्यार देने के लिए और ऐसे वीडियोस हर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। धन्यवाद।